नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SANODIYA 91 पर। मैं हूं आपका दोस्त राजन सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लगाने वाले हैं GK का एक टेस्ट जिसमें टोटल 20 प्रश्न हैं, ठीक है, और 20 में से आपके कितने सवाल सही होते हैं लास्ट में कमेंट करके आपको बताना है। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है, सिकंदर के जल सेनापति का नाम क्या था? ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सेल्यूकस निकेटर, फिलिप, नेरियाकस या बउकेफला। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, एंशिएंट हिस्ट्री का ये सवाल है और ये क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछा जाता है। ठीक है, सिकंदर के जल सेनापति का नाम क्या था? देखिए दोस्तों याद रखना, सिकंदर के जल सेनापति का नाम था निरियाकस। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, अब कई लोग सेल्यूकस निकेटर ठोकते होंगे तो ये हो जाएगा उनका गलत। ठीक है, याद रखना यहाँ जल सेनापति पूछा गया है, न कि सेनापति पूछा गया है। ठीक है, अगर सेनापति का नाम पूछता तो उसका नाम रहता सेल्यूकस निकेटर, लेकिन यहाँ पूछा गया था सिकंदर का जल सेनापति, तो सिकंदर के जल सेनापति का नाम निरियाकस था। इस बात को आपको दिमाग पे रखना है, लेकिन हमें यही नहीं रुकना है भाई। ठीक है, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर भी थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो देखिए दोस्तों, सिकंदर के पिता का नाम क्या था अगर आपसे पूछे तो सिकंदर के पिता का नाम था फिलिप। क्या था? सिकंदर के पिता का नाम फिलिप था। सिकंदर का सेनापति कौन था? तो सेल्यूकस निकेटर था सिकंदर का सेनापति। अगर आपसे पूछे सिकंदर का जल सेनापति कौन था तो मैंने अभी बताया सिकंदर का जल सेनापति था निर्याकस। अगर आपसे पूछे सिकंदर के घोड़े का नाम क्या था या सिकंदर के प्रिय घोड़े का नाम क्या था तो बउकेफला था। क्या था भाई साहब? बउकेफला सिकंदर के प्रिय घोड़े का नाम था। अगर पूछे कि सिकंदर की सेना ने किस नदी को पार करने से इनकार कर दिया था तो याद रखना ब्यास नदी को। सिकंदर की सेना ने ब्यास नदी को पार करने से इनकार कर दिया था। अगर आपसे पूछे कि हाइडे स्पीच का युद्ध है या झेलम का युद्ध है या वितस्ता का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था तो याद रखना दोस्तों सिकंदर और पंजाब के शासक पोरस के बीच में लड़ा गया था। ठीक है, इतने सारे फैक्ट आपको कम से कम याद होना चाहिए, क्योंकि यदि इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा तो इसी इन्हीं पॉइंट में से पूछा जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2, शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? ठीक है, तो शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था भाई साहब बताइए जरा। शुंग वंश का अंतिम शासक था देवभूति। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शुंग वंश का अंतिम शासक था देवभूति। ठीक है, अब देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है। देखिए शुंग वंश मैंने बताया था तो इसका अंतिम शासक देवभूति था। ठीक है, और संस्थापक कौन था? पुष्यमित्र शुंग था। कौन था? पुष्यमित्र शुंग था। आप कभी भी दिमाग में ये मत सोचना कि सिर्फ वंश के संस्थापकों से क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, आपको ये भी पता होना चाहिए कि उस वंश का अंतिम शासक कौन था। ठीक है, जैसे शुंग वंश का संस्थापक तो पुष्यमित्र शुंग, ये सबको पता रहता है। अंतिम शासक कौन था? देवभूति था। ठीक है, इसी प्रकार से ये कण्व वंश है, कण्व वंश का संस्थापक वासुदेव था और अंतिम शासक कौन था? तो याद रखना दोस्तों सुशर्मा था। कौन था? सुशर्मा था। इसी प्रकार से मौर्य साम्राज्य है, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक का नाम चंद्रगुप्त मौर्य, ये आपको भी पता होगा, लेकिन अंतिम शासक बृहदत्त था, ये बहुत कम लोगों को पता होता है और ऐसे एडवांस क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल। ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। अब जो पढ़ता होगा ना तो उसको ये सवाल बहुत आसान लगेगा। क्या लगेगा? बहुत आसान लगेगा। लेकिन जो कभी-कभी किताब खोलता होगा उसको होगा यहाँ पर कन्फ्यूजिया। क्या होगा? कन्फ्यूजिया कि अकबर सही है कि शेरशाह सही है कि जहांगीर सही है कि औरंगजेब सही है। ठीक है, तो याद रखना पूरे ध्यान से आपको पढ़ना चाहिए। याद रखना हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा option number B Akbar. Akbar के शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए, मैंने तो बता दिया कि अकबर के शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। याद रखना जहांगीर के शासनकाल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। इसके जहांगीर के शासनकाल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। और शाहजहां जिसने ताजमहल बनाया था उसको स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा जाता है उसके शासनकाल को। ठीक है, अकबर का शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल, जहांगीर के शासनकाल को चित्रकला का स्वर्ण काल और शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? आधुनिक इतिहास, मॉडर्न हिस्ट्री का ये सवाल है। गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? प्रथम गोलमेज सम्मेलन में, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में, तृतीय गोलमेज सम्मेलन में या उपरोक्त तीनों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था ना भाई साहब, उसमें गांधी जी ने क्या लिया था? उसमें गांधी जी ने भाग लिया था। ठीक है, तो याद रखना प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 12 नवंबर 1930 को प्रथम गोलमेज सम्मेलन। इसमें याद रखना इंपॉर्टेंट बात कि ये प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में कहाँ पर हुआ था? लंदन में हुआ था। प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में हुआ था प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 को। अगर आपसे पूछे कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था तो 7 सितंबर 1931 को याद रखना, और इसी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। अगर आपसे पूछे कि तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था तो 17 नवंबर 1932। डेट याद रखना क्योंकि 30, 31, 32, ठीक है, प्रथम द्वितीय तृतीय ये आसान होता है, इसलिए डेट इससे पूछी जाती है। और याद रखना तृतीय गोलमेज सम्मेलन की सबसे विशेष बात है जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था, तो तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। Next question, Great Barrier Reef किस महासागर में स्थित है? ग्रेट बैरियर रीफ किस महासागर में स्थित है? ये तो आपको पता होगा कि ये ऑस्ट्रेलिया के इर्द गिर्द कहीं पर पाया जाता है, प्रवाल भित्ति है, लेकिन किस महासागर में है? तो प्रशांत महासागर में है ग्रेट बैरियर रीफ। इस पॉइंट को याद रखना है, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, ग्रेट बैरियर रीफ जो है यह ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड के समीप संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है और यह प्रशांत महासागर में स्थित है। क्या? ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो भाई थोड़ा तेज तो चलना होगा क्योंकि अपन को कम समय में ज़्यादा पढ़ना है, क्योंकि GK तो अथाह है, ठीक है। यदि आपको लगता होगा तो पीडीएफ मिल जाएगी, उससे आप पढ़ते रहना, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल, अटाकामा मरुस्थल, गोबी मरुस्थल या अंटार्कटिका? तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल दोस्तों याद रखना, सबसे पहली बात तो मरुस्थल क्या होता है? जहां पर पेड़ पौधे नहीं उगते। सिंपल भाषा में बता रहा हूं, ठीक है। जैसे अपन राजस्थान की बात करते हैं ना कि रेत ही रेत है, वहां कुछ नहीं होता। इसी प्रकार से मरुस्थल की परिभाषा होती है जहां कोई चीज उत्पन्न नहीं होती, ठीक है। तो याद रखना सबसे बड़ा मरुस्थल है अंटार्कटिका। क्यों? क्योंकि अंटार्कटिका एक महाद्वीप है और उसमें जमी हुई है बर्फ। क्या जमी हुई है? बर्फ, ठीक है। और बर्फ में दोस्तों याद रखना किसी प्रकार का कोई घास फूस भी नहीं उगता, किसी प्रकार का जीवन नहीं पाया जाता, इसलिए इसे भी एक प्रकार का मरुस्थल माना जाता है। और अंटार्कटिका जो है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन याद रखना, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल अंटार्कटिका है। अगर आपसे पूछे कि विश्व का सबसे उष्ण मरुस्थल मतलब गर्म मरुस्थल कौन सा है, तो ये है सहारा है। कौन सा है? सहारा है। और विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल कौन सा है, तो अटाकामा मरुस्थल है, ठीक है। विश्व का सबसे उष्ण सहारा है और विश्व का सबसे शुष्क है अटाकामा है, ठीक है। और सबसे बड़ा कौन सा है? अंटार्कटिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत और नेपाल के मध्य में कौन सी नदी सीमा बनाती है भाई साहब बताइए? भारत और नेपाल के मध्य में याद रखना काली नदी सीमा बनाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। भारत और नेपाल के मध्य काली नदी सीमा बनाती है। अब देखिए भारत और नेपाल के मध्य में काली नदी सीमा बनाती है। पटकाई की पहाड़ियाँ जो है दोस्तों याद रखना भारत को म्यांमार से अलग करती हैं। कौन सी पहाड़ियाँ? पटकाई बूम की पहाड़ियाँ। और भारत और श्रीलंका के बीच में पाक की खाड़ी है और मन्नार की खाड़ी है, इस चीज़ को भी याद रखना। और भारत और पाकिस्तान के बीच में क्या है? रेड क्लिफ रेखा है। और भारत और चीन के बीच में क्या है?
मैकमोहन रेखा है। जिस प्रकार से दो घर रहते हैं ना, ठीक है, दो घर के बीच में एक दीवार होती है ना कि ये इधर तेरा इधर मेरा, तो इसी प्रकार से भैया दो देशों के बीच में कुछ ना कुछ सीमा निर्धारण की जाती है। कहीं नदी है तो कहीं पहाड़ है, तो कहीं पर्वत है, तो कहीं खाड़ी है, और कहीं कुछ नहीं है तो वहाँ रेखा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दक्कन का पठार किस राज्य में स्थित है भाई साहब? दक्कन का पठार याद रखना, ये दक्कन का पठार है आपके महाराष्ट्र में। इसमें है दक्कन का पठार महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। ठीक है, चलिए देखिए दक्कन का पठार सबसे बड़ी बात महाराष्ट्र राज्य में है। ये बना है ज्वालामुखी की बेसाल्ट चट्टानों से बना हुआ है। इसमें काली मिट्टी पाई जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सारे फैक्ट है। दक्कन के पठार में कैसी मिट्टी पाई जाती है ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो काली मिट्टी पाई जाती है। ठीक है, इस पठार के पूर्वी भाग को क्या कहा जाता है? तो विदर्भ इस इस पठार के पूर्वी भाग को कहा जाता है। अच्छा, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि दक्कन के पठार का जो पूर्वी है, पूर्व का जो हिस्सा है उसका ढाल कैसा है? ठीक है, तो याद रखना पश्चिम में ऊंचा है ये और पूरब में इसका ढाल कम हो जाता है, इसका दक्कन के पठार का। और इसकी आकृति पूछ लें तो त्रिभुजाकार भूभाग है ये दक्कन का पठार और महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताता है? महाभियोग का मतलब यह है कि राष्ट्रपति को हटाना है। ठीक है, तो अनुच्छेद 31, ठीक है, अनुच्छेद 61, ठीक है, अनुच्छेद 61 जो है राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताता है। ठीक है, याद रखना भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया एक अर्धन्यायिक प्रक्रिया होती है जिसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 61 में किया गया है। महाभियोग की प्रक्रिया संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो। ठीक है, किसी भी सदन में महाभियोग की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है और संसद के सभी सदस्य चाहे वो निर्वाचित हो और मनोनीत हो, ठीक है, महाभियोग की प्रक्रिया में भाग लेते हैं। ठीक है, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज एक एक शब्द से सवाल पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है के एम मुंशी खालिस्तान से संबंधित थे। ये चार समिति का नाम है, ये एमपीपीएससी प्रीलिम्स में आया हुआ लेटेस्ट सवाल है। ठीक है, चलिए के एम मुंशी खालिस्तान से संबंधित थे, तो के एम मुंशी दोस्तों संविधान की प्रारूप समिति से संबंधित थे, ड्राफ्टिंग कमेटी से संबंधित थे। ठीक है, देखिए दोस्तों संविधान की प्रारूप समिति में ना सात सदस्य थे। ठीक है, जिसमें अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। ठीक है, और बाकी छह कौन कौन थे? तो N Gopal Swami Ayyangar, K M Munshi, Alladi Krishna Swami Ayyar, Mohammad Saadulla है, एन माधव राव और टी टी कृष्णामाचारी। तो याद रखना ये के एम मुंशी से अभी क्वेश्चन पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के राष्ट्रपति किसकी सलाह पर अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं? तो याद रखना दोस्तों संघ का जो मंत्रिमंडल होता है ना, उसकी सलाह के आधार पर भारत के राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन के तहत आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार दोस्तों राष्ट्रपति को आपातकाल की उद्घोषणा करने की शक्ति प्राप्त होती है और राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा केवल मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश के आधार पर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रधानमंत्री की सलाह के आधार पर आपातकाल की घोषणा की जा सकती है, लेकिन याद रखना संघ का जो मंत्रिमंडल होता है उसकी लिखित सिफारिश की जरूरत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान की लोक लेखा समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो संविधान की लोक लेखा समिति में टोटल 22 सदस्य होते हैं। कितने होते हैं? 22 सदस्य होते हैं। कल मैंने प्राकलन समिति में बताया था कि 30 सदस्य होते हैं और जो आज बता रहा हूँ लोक लेखा समिति, इसमें होते हैं 22। ठीक है, चलिए देखिए, प्राकलन समिति जो होती है ये सबसे बड़ी संसदीय समिति होती है। इसमें लोकसभा के कुल 30 सदस्य होते हैं और राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता। किसमें? प्राकलन समिति में। लेकिन जो लोक लेखा समिति होती है इसे प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है। इसमें टोटल 22 सदस्य होते हैं। इसमें 22 में सिर्फ लोकसभा के 15 और राज्यसभा के 7 होते हैं। इसे लघु लोकसभा भी कहा जाता है। किसे? किसे? लोक लेखा समिति को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि डॉक्टर मनमोहन सिंह को भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की प्रथम खनिज नीति कब घोषित की गई थी? तो भारत की प्रथम खनिज नीति घोषित की जाती है उन्नीस सौ इक्यावन में, 1951 में। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन में। ठीक, चलिए, मंदारिन भारत के किस पड़ोसी देश की आधिकारिक भाषा है? तो याद रखना मंदारिन, मंदारिन जो है दोस्तों भारत के किस पड़ोसी देश की आधिकारिक भाषा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, China. China की दोस्तों याद रखना ये मंदारिन जो है आधिकारिक भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस नदी को त्सांगपो के नाम से भी जाना जाता है? किस नदी को त्सांगपो के नाम से भी जाना जाता है? तो उसका सही उत्तर होगा ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी को दोस्तों त्सांगपो के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील नदी का पानी कहाँ गिरता है? चलिए नील नदी का उद्गम कहाँ से होता है कमेंट करके आप बताना। ठीक है, नील नदी का पानी कहाँ गिरता है? तो नील नदी का पानी गिरता है भूमध्य सागर में। ठीक है, नील नदी का पानी कहाँ गिरता है? भूमध्य सागर में गिरता है। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेलों में शपथ ग्रहण की परंपरा कब से शुरू हुई थी? तो ओलंपिक खेलों में जो शपथ ग्रहण की परंपरा है 1920 से स्टार्ट होती है, 1920 से स्टार्ट होती है। ठीक है, चलिए देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत अठारह सौ छियानवे में होती है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में होती है और प्रथम शीतकालीन ओलंपिक 1924 में हुए थे और प्रथम पैरा ओलंपिक खेलों का आयोजन 1960 में हुआ था। ये चारों सान याद रखना भाई साहब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश का राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल है? तो किस देश का राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल है? श्रीलंका। श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल भाई साहब वॉलीबॉल है, ठीक है। क्या है? वॉलीबॉल श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल है। देखिए दोस्तों, श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल हो गया वॉलीबॉल, ब्राजील का हो जाएगा फुटबॉल, इंडोनेशिया का हो जाएगा बैडमिंटन और बांग्लादेश का हो जाएगा कबड्डी, ठीक है। आपने अगर हल्के में लिया ना इन सवालों को, ऐसे सवाल भी आते हैं एग्जाम में, है ना। एग्जाम में ऐसा मत सोचना कि सिर्फ कठिन कठिन सवाल आते हैं, एग्जाम तीनों प्रकार के सवाल आते हैं, इजी इजी आते हैं, ठीक है, मॉडरेट आते हैं और टफ भी आते हैं, ठीक। चलिए, नाटो की स्थापना कब हुई थी? चलिए बताइए। नाटो की स्थापना होती है उन्नीस सौ उनचास में। Option number B is a right answer. NATO की बात करें तो उसका फुल फॉर्म भी याद रखना, कभी कभी पूछ लेता है कि नाटो में ए का मतलब क्या है, फिर याद रखना नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है, उत्तर अटलांटिक गठबंधन हिंदी में बोलते हैं। इसकी स्थापना चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को होती है और इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में, ठीक है। तो दोस्तों आपके लिए ये 20 क्वेश्चन, 20 में से कितने आपके सही हुए हैं ये आप खुद जानते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत होगी तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। और एक क्वेश्चन पूछूंगा कि आपने वीडियो को कितनी ईमानदारी से देखा, ठीक है, बिना देखे वीडियो को फिर से इस क्वेश्चन का सही जवाब लिख के बताना कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन कब किया गया था, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आगे आगे पार्ट पीछे सन सपाट। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन कब किया गया था, सिर्फ सन नहीं लिखना है, डेट सहित लिखना है, ठीक है। तभी आपकी मेमोरी का आकलन आप स्वयं कर पाएंगे कि हमें कितना याद रहता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you. जय हिंद, जय भारत।